15 अगस्त 2020 को भारत अपनी आज़ादी यानी स्वतंत्रता का चौहत्तरवां साल मना रहा है। सैकड़ों सालों की गुलामी के बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ था, जो कि अठारह सौ सत्तावन से शुरू हुई अनवरत क्रांति से शुरू होकर लगभग 100 साल तक चले अनवरत संघर्ष का परिणाम था। आज हम स्वतंत्र भारत में जी रहे हैं। इस भारत में हमें हितों के लिए आवाज़ उठाने की आज़ादी मिली हुई है। इस आज़ादी के लिए भारत के कई वीर और वीरांगनाओं ने बलिदान दिया है, जिसके कारण आज हम आज़ादी के ये दिन देख पा रहे हैं। जाहिर है कि इस दिन के साथ हमारे देश के बहुत से लोगों की यादें जुड़ी हुई है। हमने भारत की आज़ादी पर कुछ रोचक तथ्य, कुछ जानकारियाँ एकत्रित की है, जो कि हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगा। भारत के अहिंसक स्वाधीनता आंदोलन का संचालन महात्मा गांधी ने किया था, लेकिन जब देश को 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ादी मिली तो इस जश्न में शामिल नहीं हुए थे, क्योंकि वह दिल्ली के हज़ारों किलोमीटर दूर बंगाल के नोआखाली में हिंदुओं और मुस्लिमों के बीच हो रही सांप्रदायिक हिंसा को रोकने के लिए अनशन कर रहे थे। जब तय हो गया कि भारत 15 अगस्त को आज़ाद होगा तो जवाहरलाल नेहरू और sardar Vallabhbhai Patel ने महात्मा गांधी को एक पत्र भेजा। इस पत्र में लिखा था, 15 अगस्त हमारा पहला स्वाधीनता दिवस होगा। आप राष्ट्रपिता हैं, इसमें शामिल होकर अपना आशीर्वाद दें। गांधी ने इस खत का जवाब भिजवाया, जब कोलकाता में हिंदू मुस्लिम एक दूसरे की जान ले रहे थे, ऐसे में मैं जश्न मनाने के लिए कैसे आ सकता हूँ। मैं दंगा रोकने के लिए अपनी जान दे दूंगा। 14 अगस्त की मध्य रात्रि को जवाहरलाल नेहरू ने अपना ऐतिहासिक भाषण ट्रिस्ट विद डेस्टिनी दिया, जबकि वे देश के पहले प्रधानमंत्री 15 अगस्त की सुबह बने थे। इस भाषण को पूरी दुनिया ने सुना था, लेकिन महात्मा गांधी ने इसे नहीं सुना, क्योंकि वे अपनी दिनचर्या के अनुसार जल्दी सोने चले गए थे। भारत का राष्ट्रीय ध्वज पहली बार 7 अगस्त 1906 को कोलकाता के पारसी बागान स्क्वायर में फहराया गया था, लाल किले में नहीं, और इसमें लाल, पीले और हरे रंग की लंबवत हॉरिजॉन्टल धारियाँ थी। जिस दिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हुआ, उस समय भारत का कोई राष्ट्रगान नहीं था। 1950 में जन गण को भारत के राष्ट्रगान का गौरव मिला था, लेकिन आज़ादी के वक्त केवल नेहरू जी के भाषण और लोगों के आज़ादी का उत्साह ही उनके राष्ट्रगान का प्रतीक था। वैसे हमारे राष्ट्रगान जन गण मन को 1911 को ही लिखा जा चुका था। दरअसल महात्मा गांधी अहिंसा के मार्ग पर चलकर आज़ादी चाहते थे, लेकिन कुछ लोगों का मानना था कि आज़ादी किसी भी कीमत पर मिले मंजूर है। इसके चलते Bhaghat singh, सुखदेव, Chandra Shekhar Azad और shubash chandra bosh जैसे वीरों ने आज़ादी के लिए अलग रास्ता अपना लिया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लॉर्ड माउंटबेटन ने अपने दफ्तर में काम किया। दोपहर में नेहरू ने उन्हें अपने मंत्रिमंडल की सूची सौंपी और बाद में इंडिया गेट के पास प्रिंसेस गार्डन में एक सभा को संबोधित किया। भारत अपना स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाता है, जबकि पाकिस्तान 14 अगस्त को अपना आज़ादी दिवस मनाता है। इसका कारण यह है कि आज़ादी की घोषणा से एक दिन पहले भी भारत विभाजन की घोषणा कर दी गई थी। 15 अगस्त तक भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का निर्धारण नहीं हुआ था। इसका फैसला 17 अगस्त को रेड क्लिफ लाइन की घोषणा से हुआ। यह लॉर्ड माउंटबेटन ही थे जिन्होंने निजी तौर पर भारत की स्वतंत्रता के लिए 15 अगस्त का दिन तय किया, क्योंकि इस दिन को वह अपने कार्यकाल के लिए बेहद सौभाग्यशाली मानते थे। स्वतंत्रता के बाद पुर्तगाल ने अपने संविधान में बदलाव करके एक खेल खेला और गोवा को अपना राज्य घोषित कर लिया, लेकिन 19 दिसंबर 1661 को भारतीय सशस्त्र बलों ने गोवा पर कब्जा कर लिया और इसे भारत में जोड़ा। लाल किले पर झंडा भारतीय प्रधानमंत्री द्वारा 15 अगस्त को फहराया जाता है, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में लाल किले पर नेहरू जी ने झंडा 15 अगस्त को नहीं बल्कि 16 अगस्त को फहराया था। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को शुक्रवार का दिन था। 15 अगस्त को भारत के अलावा तीन अन्य देशों का भी स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, जैसे कि दक्षिण कोरिया जापान से 15 अगस्त 1945 को आज़ाद हुआ था, ब्रिटेन से बहरीन 15 अगस्त 1971 को और फ्रांस से कांगो 15 अगस्त 1960 को आज़ाद हुआ था।